प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं आपके साथ आज का खेल जिसका नाम है 10 Ka Dum. अप्रोच अपनी रहेगी, बस केवल क्वेश्चन का थॉट क्या है और एक हमें एसेंस देखना है। अब आपके पास पूरा बेस बन चुका है, आपके पास काइनेमेटिक्स है, वेक्टर्स है, फ्री बॉडी डायग्राम बनाने का प्रैक्टिस का तरीका है, फोर्स फील्ड क्या है, सब कुछ आपके पास है। तो अब आप कुछ भी work कर सकते हैं, आपकी पावर बढ़ चुकी है और आपकी energy बहुत है। तो आज का अपना टॉपिक का नाम ही है work power energy, centre of mass and collisions. इसमें हम एक हल्का सा ग्लांस रिवीजन करें कि कहाँ पर चीज़ हमको थोड़ा सा एम्फेसिस करके देखनी है, और बाकी अगर हम इसको पुराने अपने जो 3 साल हैं उसमें देखें कि क्वेश्चन कैसे आए हैं। 2021 में 2 क्वेश्चन, 2022 में 3 क्वेश्चन, 2023 में 1 क्वेश्चन। तो इस बार दिख रहा है कि इसका 11 के हिसाब से इस बार इसमें क्वेश्चन यहाँ से ठीक आने चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम के लिए एक क्वेश्चन आया था। मेरे हिसाब से दोनों से मिला के आपके मिनिमम 2 क्वेश्चन या 3 क्वेश्चन आ सकते हैं। कैसे हैं अभी प्रैक्टिस करेंगे मालूम पड़ जाएगा, लेकिन मैं कहीं न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं करूंगा, मैं आपको थॉट दूंगा, कई जगह आइडिया दूंगा, कई जगह ट्रिक बताऊंगा, लेकिन आपको बस उसको समझना है, रटना कुछ नहीं है। ठीक है, चलिए हल्का सा एक ग्लांस रिवीजन स्लाइड देखते हैं, आपको ध्यान आ जाएगा। फोर्स जब कभी भी वेरिएबल फोर्स हो तो हमें इंटीग्रल से करना पड़ता है क्वेश्चन, और जनरली अपने पास अगर वेक्टर अप्रोच में अपने पास फोर्स भी कांस्टेंट है, डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट है, आप आराम से एफ डॉट डी कर सकते हैं। बाकी जहां पर आपके पास कभी ग्राफ दे देंगे तो ग्राफ का कैसा नेचर है, कहाँ पॉजिटिव कहाँ नेगेटिव ध्यान रखना है। बेसिक आपको जो ज्योमेट्री उसकी एरिया मालूम होता है आप कर सकते हैं। हमने शुरू में पहले ग्राफ अप्रोच में इसको देख लिया है। ये सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र work energy थ्योरम, एक है राइट हैंड साइड जो सबसे आसान होता है, जिसमें आपको देखना पड़ता है कि सिस्टम के अंदर जो भी चीज़ स्टार्ट हुई, अगर शुरू में भी रेस्ट से स्टार्ट हुई और बाद में भी फाइनल रुक जाती है तो ये पार्ट तो दोनों जीरो जीरो। अब रहेगा खेस हीरो यहाँ पर, इनमें कौन कौन से फोर्स फील्ड हैं, सब तरह के। कंजर्वेटिव जिसमें आपका फील्ड हो जाएगा ग्रेविटेशनल आ जाएगा, कभी स्प्रिंग फोर्स आ जाएगा। नॉन कंजर्वेटिव जहां आ जाएगा एयर रेजिस्टेंस, फ्रिक्शन आ जाएगा, कोई डैम्पिंग फोर्स आ जाएगा, विस्कस फोर्स आ जाएगा, और जहां बोले एक्सटर्नल कोई पुश या पुल आ जाएगा। कुल मिलाकर आपको इस क्वेश्चन को जब भी करना है आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे इनिशियल, और जब पहुंचेंगे फाइनल तक, तब तक ये आपकी इक्वेशन तैयार हो जाएगी। बस एक कोई अननोन रह जाएगा, वो आप आराम से निकाल लोगे। अब आपके पास कोई फ्रिक्शन है तो फ्रिक्शन के हिसाब से कोएफिशिएंट हो सकता है, आपके स्प्रिंग का कांस्टेंट हो सकता है, तो जो भी है। और जहाँ कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड का work आपको मालूम है क्या है, तो आपको मालूम है कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड का work अपने लिए <clears throat> F is equal to minus D upon D X से लिख सकते हो, work is equal to minus delta U। और जहां आपको कभी लगे कि ग्रेविटेशन से work हो रहा है तो आप उसमें सीधा करिए, हर जगह अपने को वेक्टर फॉर्म नहीं देखना है। ग्रेविटी फील्ड के अंदर है, ग्रेविटी भी नीचे, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे, तो आराम से साइन को पॉजिटिव मान सकते हो। उसको ध्यान रखते फिर आपको आंसर को टिक करना है, ऑप्शन में ढंग से चेक करना है। <clears throat> ये जो बात बोली थी वही आ गई यहाँ पे।
और ये जो मैकेनिकल energy कंजर्वेशन है ये तो आपने बहुत जगह यूज़ किया है, सर्कुलर मोशन में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जब अपन वर्टिकल प्लेन में सर्कुलर मोशन की बात करते हैं। जहाँ पे हमारा स्प्रिंग फोर्स कंसेप्ट है वहाँ पर भी देखते हैं कि पूरी kinetic energy पूरी स्प्रिंग की कन्वर्ट हो गई इलास्टिक पोटेंशियल energy में। स्प्रिंग को कभी कंप्रेस करके छोड़ दिया तो पूरी उसकी energy कन्वर्ट हो गई kinetic energy में, वाइस वर्सा कुछ भी हो सकता है। अगेन यहाँ भी केस इनिशियल फाइनल का है। जब भी ऐसे क्वेश्चन हो सीधे इस पर न्यूमेरिकल डेटा मत रखो, पहले इसको आप बेसिक थॉट को अप्लाई कर दो और लेफ्ट हैंड साइड पर अननोन को ले आओ और फिर राइट हैंड साइड में डेटा पुट करो। और जो अपन करके सॉल्व नहीं करेंगे, बस आपको बोलूंगा ये दिया ये दिया ये पूछा, आप निकाल लोगे, इतना गुणापाक आपको आता है। Power, एक था पहले फोर्स, एक है work, work के बाद power, rate of doing work is power, rate of supply of energy is also power. तो बस Power के हिसाब से ये जो एफ डॉट वी है इससे अपन कई तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं। कई बार कोई मोटर पंप काम कर रहा है, कभी कोई जगह मान लीजिए किसी जगह हम ट्यूबवेल से पानी को ऊपर खींच रहे हैं तो वहां पर मोटर की Power भी है, किस रेट से हम कर रहे हैं, एफ डॉट वी वो Power हो गया यानी कि जूल पर सेकेंड। उसमें हो सकता है कि हमारा डिस्चार्ज रेट क्या है, तो कभी क्वेश्चन हो सकता है वेलोसिटी कितना गुना हो गया, फोर्स कितना गुना हो जाएगा, Power कितना गुना हो जाएगा, तो आप यहां से स्टार्ट करोगे हर क्वेश्चन हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन आपके NEET में आए भी हैं और जब आप इनको बना लोगे तो फ्लो में आपका जवाब होगा कि भाई क्या पूछा है, वेलोसिटी पूछा है या कहते स्पीड पूछा है या फिर फोर्स पूछा है या Power पूछा है। तो अभी देखेंगे, आगे बढ़े। A body of mass 10 kg placed from A to B under the effect of force of magnitude और डायरेक्शन। मैं आराम से इन दोनों की हेल्प से निकाल सकता हूँ displacement vector final minus initial से, और ये मेरा फोर्स वेक्टर बन जाएगा, इसका मैग्नीट्यूड है और इसके यूनिट डायरेक्शन को हम एफ कैप लिख सकते हैं, वेक्टर अपॉन वेक्टर का मैग्नीट्यूड। ये जो फोर्स की वैल्यू है इसके हिसाब से फोर्स वेक्टर क्या बन गया 20, इस वेक्टर के हिसाब से यूनिट वेक्टर क्या six I plus eight J upon square and root करूंगा छत्तीस प्लस चौंसठ का अंडर रूट, ये मेरा एफ, बस मैं कह रहा हूँ ये दे दिया। अब आपका आ गया displacement vector D final minus initial, अब आराम से इसका ये वेक्टर बना लोगे three minus two I, three minus one two J और फोर माइनस थ्री वन के। दोनों वेक्टर हो गए आपके, एफ और डी फॉर्म में आ गया है। इसका मतलब आराम से एफ डॉट डी करके यहाँ पे कांस्टेंट फोर्स है, work निकाल सकते हो। ठीक, जो होगा निकाल लेंगे। ऐसे ही करना है, क्या दिया है बस सिंपल से थॉट देखा, हमें क्या बनाना है, फोर्स को वेक्टर बनाना है तो उसका यूनिट वेक्टर मिल गया। ये यूनिट वेक्टर मैं ऐसे भी लिख सकता था, एफ वेक्टर के हिसाब से एफ और इस डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर जो भी है ऐसे लिख सकता था। उस यूनिट वेक्टर को मैं यहां से बना रहा हूं।
वो कांस्टेंट फोर्स यहाँ बोला वेरिएबल फोर्स। चलिए साहब, टू डायमेंशनल वेक्टर, ठीक है, एक्स है और वाई के साथ फोर, यहाँ पे वाई है लेकिन कांस्टेंट है वाई कंपोनेंट्स का। Force in newton, x in metre, ठीक है। चेंज इन kinetic energy, इसका मतलब अगर मैं work निकालूं तो work क्या होगा, चेंज इन kinetic energy. तो मेरे को बस अगेन वापस आ गया डब्ल्यू, मैं लिख सकता हूँ W is equal to F dot D R, integration D R vector को लिख सकता हूँ मैं D X I cap D Y J cap. Step बस समझना है, एफ वेक्टर मेरा है लिखा हुआ है। जब मैं यहाँ पर लिमिट देख रहा हूँ तो एक्स की लिमिट है टू से थ्री और वाई की लिमिट है थ्री से ज़ीरो। मैं इतना करके छोड़ दूंगा बस, बाकी आप कर लेंगे। तो यहाँ से मेरा ये तैयार हो गया three x square I cap plus four y J cap dot D X I cap D Y J cap, और लिमिट में लगा दूंगा बाद में जो दिख रही है मेरे को डी एक्स की लिमिट और डी वाई की लिमिट। ये थ्री एक्स स्क्वायर और ये फोर, ये यहाँ पर फोर जे कैप है ना, जे कैप, तो ये हो गया फोर डी वाई इंटीग्रल, यहाँ पे डी एक्स और यहाँ पे, अब आप आराम से लिमिट लगा दीजिए। डी एक्स में मैं छोड़ रहा हूँ बाकी आपके लिए दो से तीन और डी वाई में तीन से जीरो, फाइनल माइनस इनिशियल करके, पहले फाइनल लिमिट बाद में initial, final limit initial, proper करके जो आ जाएगा work, और work किसके बराबर होगा, चेंज इन kinetic energy. तो स्टेप समझने थे, बाकी आप कर सकते हैं। A body mass time to string load at constant acceleration g by four, ठीक है, स्ट्रिंग टेंशन ऊपर एम जी नीचे, जी बाई फोर से चल रहा है। तो यहाँ से हम आराम से टी के हिसाब से निकाल लें। वर्टिकल डिस्टेंस एच, लेकिन ये दिख रहा है कि डिस्प्लेसमेंट नीचे एच और टेंशन ऊपर, तो साइन नेगेटिव तो आना ही है, तो ये दो हल खत्म हो गए। अब ज़रा ये देख लें कि हमारा ये इक्वेशन के साथ टी क्या निकल रहा है, तो M G minus T is equal to M into G by four, तो टी इज इक्वल टू हो गया one minus G by four, three by four M G. अगर प्रॉपर लिखूँ तो टी एच एंगल कितना है, cos pi, three by four M G, और कॉस पाई क्या होता है, माइनस वन।
Uniform chain of length m is lying on a smooth table two by three. वैसे आप इसको मुझे जवानी भी कर सकते हो क्योंकि ये तो आपको मालूम बेसिकली करना क्या है, कितना मास एम जी और centre of mass कितना हाइट तक लाना, वो work हो जाएगा। मैं देख रहा हूँ कि टू बाई थ्री यहाँ पर है, उसका आधा क्या हो जाएगा वन बाई थ्री, तो थ्री थ्री नाइन ऊपर टू, तो टू बाई नाइन मल्टीपल आना चाहिए, मेरे को ये दिख रहा है। ये गलत, ये गलत, ये गलत, मेरा आंसर ये हो गया। अब पूरा करना तो आप आराम से इसको बना लीजिए। W is equal to mass unit length मान लो लैम्डा इंटू जो भी इसका पार्ट है, ठीक है, टू बाई थ्री एल करो या इसको और जनरल करना हो तो इसको एन एल कर लो, तो लैम्डा एन एल ये मास हो गया इंटू जी और एन एल बाई टू, ये आपका बन गया formula lambda N square L square G by two, ये हो गया। अब मेरा एन यहाँ पे क्या दे रखा है टू बाई थ्री, कर लीजिए और लैम्डा को लिख दीजिए क्या, mass unit length M by L, तो ये लैम्डा को बाद में रख दूंगा, एल स्क्वायर है, एल कैपिटल लिख दूं जो दे रखा है जी बाई टू, एन स्क्वायर को लिखा टू बाई थ्री का, तो आप बोलेंगे यहाँ पे फोर बाई नाइन, ये इससे गया वापस टू बाई नाइन आ गया और ये एम बाई एल, एक एल कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा। तो ये आपका जवाब स्टैंडर्ड हो गया। मैंने इसको बना दिया फॉर्मूले के अंदर। एन यहाँ पर कितना है, नो डाउट एन की वैल्यू एक से कम है, एन यहाँ पे कितना है टू बाई थ्री रख दीजिए। और वैसे जनरल करें तो आपको मालूम है कि यहाँ पर ये वन टू बाई थ्री है, ये इसका आधा होगा तो वन बाई थ्री है, मल्टीप्लाई करो टू बाई नाइन। बच्चों मुझे इंट्यूशन हो रहा है हल्का सा कि ऐसा क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है इस बार। बस आपको जो भी पार्ट दिया, टू थर्ड दिया है कि आपको वन थर्ड दिया है, अगर टू थर्ड दिया है तो उसका आधा वन थर्ड हो गया, अगर वन थर्ड दिया है तो उसका आधा वन बाई सिक्स हो गया, जो दिया है थ्री फोर्थ दिया तो उसका आधा थ्री बाई एट हो गया। तो बस आपको मल्टीपल करना है, two upon nine, one upon eighteen, nine upon thirty two. और वैसे जनरल आपका बना ही दिया मैंने फॉर्मूला, तो आपको बस ये देखना है कि जितना उसका आधा करोगे, टू थर्ड तो वन बाई आधा हुआ तो वन बाई थ्री, अगर वन बाई थ्री तो उसका आधा वन बाई सिक्स, अगर थ्री फोर्थ तो उसका आधा थ्री बाई एट। ऊपर मल्टीपल करना है, नीचे मल्टीपल करना है, वो मल्टीपल दिख जाएगा, ऊपर मल्टीपल नीचे मल्टीपल, ऊपर मल्टीपल नीचे मल्टीपल, तो आपका हो जाएगा। और अगर आप याद कर सकते हो तो इसको एमटीआर बना लो, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका यहाँ इंतजार कर रहा है 2024 में, गलत नहीं होना चाहिए। और ज़्यादा अच्छा होगा कि आप इसको ऐसे करो जो मैंने बताया, मल्टीपल करके फटाक से कर लोगे, ठीक है। मैंने अगर वन बाई टू बोला आधा, तो उसका आधा क्या हो गया वन बाई फोर, ऊपर वन नीचे एट, बाकी मालूम है, बस मल्टीपल वन बाई एट हो जाएगा। चलिए <clears throat> एक क्वेश्चन तैयार आपका।
The mass of bucket full of water, ठीक है, being pulled up from a 15 meter deep well, due to hole in the bucket 6 kg water flows out of the bucket uniformly. The work done drawing the bucket will be. अब देखिए इसके अंदर दो बातें हैं, हम बकेट को भी यूनिफॉर्मली ऊपर स्पीड से खींच रहे हैं और लीकेज भी यूनिफॉर्मली हो रहा है। तो जब ऐसा हो तो बहुत सिंपल तरीका, ट्रिक कह सकते हो, एवरेज मास से आप ग्रेविटी अगेंस्ट work की बात कर सकते हो। एम जी एच में एम एवरेज, एम एवरेज क्या है, पहले था कितना 15 और बाद में कितना, एवरेज कर लीजिए दोनों का, एम इनिशियल एम फाइनल, मैं ऐसे लिख देता हूँ, बाकी आप कर लोगे जी एच। न्यूमेरिकल मुझे सॉल्व नहीं करना, जो आएगा वो बस थॉट ये था कि एवरेज से कर सकते, ठीक है। Particle moves on a rough horizontal ground with some initial velocity, say v0. If three-fourth of its kinetic energy lost due to friction, three-fourth loss हो गई, इसका मतलब है कितनी गई पहले की one-fourth. Kinetic final is equal to one by four of initial. इसका मतलब स्पीड क्या हो गई, नो डाउट आधी रह गई, क्योंकि मालूम है इस प्रोपोर्शनल टू वी स्क्वायर होता है। अगर आपके लिए energy 1/4 हो गई तो स्पीड क्या हो गई 1/2। किसने रिटार्ड किया इसको, फ्रिक्शन ने। तो आप खटाक से लिख सकते हो, फर्स्ट इक्वेशन सोचते हैं v is equal to u minus mu g t, v zero by two v zero mu g t, और यहाँ से आप आराम से निकाल सकते हो mu g t is equal to v zero by two. तो क्या निकालना है, mu, mu is equal to v zero upon two g t. T zero बोला है तो टी जीरो कर लो, कोई दिक्कत नहीं, उससे मतलब नहीं। तो प्रोपोर्शनल से हम क्वेश्चन फास्ट कर सकते हैं। <clears throat> A block of mass m moving with speed v compress a spring through distance x before its speed halved. इसका मतलब जो भी ब्लॉक की लॉस इन kinetic energy है वो स्प्रिंग की स्टोर क्या बन गई, x कंप्रेशन के लिए इलास्टिक पोटेंशियल energy. तो लॉस इन बराबर स्प्रिंग की पोटेंशियल energy. लॉस का मतलब खटाक से बोलिए कितनी थी पहले, v से v by two, तो इसका मतलब one by two M V square minus one by four M V square बराबर हाफ के एक्स स्क्वायर। अब ये वन बाई टू, मैंने क्या बोला इसको, वन बाई टू एक फैक्टर आएगा ना, यहाँ से दिख रहा है थ्री बाई फोर मल्टीपल में आना चाहिए, बाकी आप निकाल लोगे। क्या निकालना है, के। भाई इसको हम ज़्यादा अच्छा ऐसे लिखते कि one minus one by four half M V square, तो भी गलती नहीं होती, तो ज़्यादा अच्छा मल्टीपल होता। <clears throat> Three fourth of half M V square. चलिए सिंपल सा क्वेश्चन, मास स्पीड, हँसते हँसते चलो, बड़ा सिंपल क्वेश्चन चल रहा है। स्प्रिंग आया तो स्प्रिंग तो आराम से बस बचपन जो खेल खेला उसे करते रहिए। मैक्सिमम कंप्रेशन सीधे half M V square is equal to पूरी की पूरी energy किसमें कन्वर्ट होगी, स्प्रिंग की मैक्सिमम कंप्रेशन की इलास्टिक पोटेंशियल energy सॉल्व कर सकते हो। Block of mass M release from the top of smooth, release from यानी कि initially speed zero, x M G sine theta के अंदर ये इसको लगातार एक्सेलरेट करता रहा। हॉरिजॉन्टल सरफेस रफ, तो ये आपको मालूम है म्यू एम जी इसको रिटार्ड करता रहा। तो अगर डायरेक्ट बोलूँ तो ये अगर यहाँ पर फाइनल रुक जाता है, फाइनल भी ज़ीरो है, इनिशियल भी ज़ीरो है, तो मेरा work energy थ्योरम के अंदर इधर फाइनल माइनस इनिशियल तो ज़ीरो है और इधर मेरा work चल रहा है कौन सा, अगर इसको बोलूँ M G sine theta into X, और इसका चल रहा है डी डिस्टेंस के हिसाब से mu M G into D is equal to zero. निकाल लीजिए, क्या निकालना है इसमें, कोफिशिएंट फ्रिक्शन, एम जी हट गया, mu D is equal to X sine theta, so mu is equal to X sine theta upon D. अब block of mass M is lowered slowly from the natural length, ये तो आपका क्वेश्चन स्टैंडर्ड है। जब भी वेट बैलेंस होगा, क्योंकि जब इसको आप बोल रहे हैं स्लोली, इसका मतलब वेट बैलेंस कंडीशन चल रही है, तो जो भी इसमें बोल रहा है कि वेट बैलेंस, तो M G is equal to K X, बात सही है। अगर आप इसको एक झटके से छोड़ देते तो फिर energy बैलेंस करते, ये बात सही है क्योंकि इसको स्लोली बोला है, तो ये जो स्टूडेंट बोल रहा है ये सही लग रहा है, और ये जो कर रहा है इसका मतलब इसने जल्दी कर दी। अगर हम इसको एकदम छोड़ देते तो अंडर ग्रेविटी के हिसाब से एम जी एक्स बोल दो या एच बोल दो, हाफ के एक्स स्क्वायर होता। लेकिन अब इसको कैसे छोड़ा है, स्लोली, इसका मतलब वेट बैलेंस करेगा, और वेट बैलेंस किससे होगा, स्प्रिंग के फोर्स के एक्स से होगा। तो ये स्टूडेंट गलत है, ये सही है।
अच्छा क्वेश्चन थॉट के हिसाब से, हिंदी है तो। A body of mass 1 kg begins to move under the action of time dependent force. Okay, time dependent force, power delivered. अच्छा, जैसे बोला Power आपके दिमाग में आ गया होगा F डॉट V, ठीक। F हमारे पास है और हमको यहाँ से <clears throat> Power को हम लिख सकते हैं यहाँ से M V D V over D T. Power निकालें ना अपने को, तो यहाँ से हमारा पहले इस फोर्स वेक्टर से बना लो, M D V over D T, इसको लिख दिया मैंने two T I plus T square J, M one K G कोई दिक्कत नहीं, रख दिया। D V is equal to, उधर डी टी चला गया, two T I cap plus three T square J cap D T. Integral integral begins to move, इसका मतलब टी इक्वल टू जीरो पर वेलोसिटी वेक्टर क्या है, जीरो है, और किसी टाइम टी पे निकालना है तो आप यहाँ लिख सकते हो t equal to zero, velocity zero, किसी टाइम टी पर, इसको बोल दिया वी वेक्टर। यहाँ से वी वेक्टर तैयार हो जाएगा। <clears throat> यहाँ से हो गया two T square by two करोगे तो टू कैंसिल हो जाएगा, three T cube by three होगा तो थ्री कैंसिल हो जाएगा, और ये मेरा बन जाएंगे आई जे के साथ। थोड़ा कलर चेंज कर रहा हूँ मैं, टू कैंसिल हुआ तो टी स्क्वायर आई कैप और थ्री कैंसिल हुआ तो टी क्यूब जे कैप। समझ गए आप इंटीग्रल जो हुआ यहाँ पर, और ये मेरा इंटीग्रल होने के बाद लिमिट लग जाएगी मेरी जो, तो सीधे लग गई एक तरह लिमिट रखी क्योंकि जीरो चल रही है, तो अपने आप इंटीग्रल हो गया सॉल्व और ये बन गया मेरा वी वेक्टर। चेक कर लें, T square by two, two गया, T cube by three, three गया। अब मेरे पास power is equal to F dot V, F है, है एफ रख दीजिए, डॉट वी रख दीजिए, और ये Power आ जाएगी आपकी जो यूनिट होती है watt. Two T, two T T square, तो टू टी क्यूब आ रहा है, और थ्री टी स्क्वायर और टी क्यूब तो थ्री टी फाइव आ रहा है। इसका मतलब three T five, three T five ढूंढ रहा हूँ, ये मिल गया, खत्म। चार ऑप्शन का फ़ायदा उठाना है भाई अपने को, पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है।
A body of mass m starting from rest from origin moves along x-axis with constant power. जैसे बोला कांस्टेंट Power, Power कांस्टेंट है, लेकिन बाद में बात करें रिलेशन वेलोसिटी डिस्टेंस, इसका मतलब v और x के बीच में, तो मैं खटाक से इसको बोलूंगा Power होता है F इंटू वी। अब मैं इसको लिखूंगा M V D V O D X. क्यों लिखा मैंने इसको? क्योंकि ए की जगह मैं यहाँ लिखता अगर डी वी ओ डी टी तो मेरा वी ओ टी चल जाता, लेकिन वी टी नहीं पूछा क्या है, वी एक्स, तो इसको ऐसे लिख दिया। तो बस आपका ये एम वी, ये एम ए हो गया, ये हो गया वी, ये बन गया मेरा एम वी स्क्वायर, बस अब पेन चलता जाएगा, D V over D X is equal to P, P constant है, वी इस वाली साइड को एक साइड लग गया, M V square D V P D X. Integral, integral, integral यहाँ पे किया, ये तो पी कांस्टेंट है, एक्स आ गया, यहाँ पे किया M V cube by three आ गया। अब क्या क्या चीज कैसी है कांस्टेंट, पी कांस्टेंट है, थ्री फैक्टर एम कांस्टेंट है, इसका मतलब x is proportional to V cube, V cube x. बहुत पुराना क्वेश्चन स्टैंडर्ड, इसमें जो भी चीज दी जाए इसमें आप बच्चों ध्यान रखना, Power कांस्टेंट है वो हमारे प्रोपोर्शनल का काम करेगी, और जहां हमको बोला रिलेशन क्या पूछा, डिस्टेंस है और वेलोसिटी है, तो हमको एक्सेलेरेशन को लिखना होगा v d v over d x. ये हमारा थॉट इंपॉर्टेंट है। डी वी ओवर डी टी हम जनरली जानते हैं, लेकिन ये यूज करना है यहाँ, ठीक। ये बहुत टाइम हमारे टाइम का क्वेश्चन है, राजस्थान पीटी 1985 में क्वेश्चन आया था हमारे 85 में। Pump is used to deliver water certain rate from a given pipe, ठीक है, to obtain n times water from the same pipe in the same time, what factor the force of motor, force की बात कर ली मैंने शुरू में कहा था कभी फोर्स कभी वेलोसिटी कभी Power, लेकिन क्या बोला है कांस्टेंट रेट, इसका मतलब पर यूनिट टाइम जो मास है D M upon D T, ये आपका कांस्टेंट रेट से चल रहा है, और इसको हम लिखें तो ये हो जाएगा no doubt A into V into rho. यहाँ पे ए क्या है, जो भी पाइप है उसका क्रॉस सेक्शन एरिया, लिक्विड की डेंसिटी, और जो यहाँ पे स्पीड है उसको क्या दो वी। ये नंबर वन हो गया। अब आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि हमको इसका एन टाइम्स करना है, इसका मतलब आपको ये रेट देना है n times d upon d t. तो मुझे दिख रहा है यहाँ पे कि अगर मैं डायरेक्ट बोलूं तो D M upon D T, क्योंकि ए और ये तो क्या है कांस्टेंट है, लेकिन ये प्रोपोर्शनल टू वी हो गया। तो अगर मैं यहां पर इसको <clears throat> सीधे लिख देता कि डी एम डैश के हिसाब से ये ए वी डैश रो है, तो ये मेरा हो जाता, वैसे मैं इसको सॉल्व कैसे कर रहा हूं लेकिन वैसे दिख रहा है आपको कि वी डैश हो गया एन वी, चेक करिएगा, वी डैश हो गया एन वी।
अब आपको <clears throat> जो चाहिए रेट, उसमें आप देख रहे हो कि D M upon D T dash आपको चाहिए। आपने बोला इसको एन और यहाँ पे हो गया ये D M upon D T के हिसाब से क्या हुआ, प्रोपोर्शनल टू, बोलिए एन भी है यहाँ पर, <clears throat> तो फोर्स क्या होता है, तो मेरा फोर्स हो जाएगा यहाँ पर V D M upon D T. V तो हो जाएगा एन वी और D M upon D T N चाहिए, इसका मतलब यहाँ पे अगर फोर्स इज प्रोपोर्शनल टू बोलो तो वी का तो आ रहा है एन और D M upon D T का भी क्या चाहिए, एन चाहिए, इसका मतलब force proportional to N square हो जाएगा। और इसको अपन समझ सकते हैं यहाँ से अगर फोर्स से करके देखें, डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इतना करने की जरूरत नहीं पड़ती। मैं यहाँ बोलूंगा v के साथ जवाब मिला एन वी, तो एक तो यहाँ पे आया एन और ये मुझको चाहिए एन गुना, तो यहाँ पे भी आए एन, तो एन इंटू एन फोर्स क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। तो ये भी डायरेक्ट भी कर सकते हो आप, ये स्मार्ट तरीका। अब आप इसका अगर Power बोलते तो अपने आप Power क्या हो जाता, तो देखो तो वी डैश तो हुआ एन वी, फोर्स हुआ एन स्क्वायर एफ, और अगर Power बोले तो Power तो F into V, again V आ गया तो Power हो जाएगी एन क्यूब हो जाएगा power. Velocity n times, force n square times और Power एन क्यूब टाइम्स। क्या पूछा इसको ध्यान से कर सकते हो। <clears throat> ऐसा क्वेश्चन आपके आ चुका है NEET के अंदर। कोई भी क्वेश्चन है हर को फ्रेश बिल्कुल मुस्कुराते हुए चेहरे से पढ़िए। इंजन पंप्स वाटर, ठीक है, through a hose, water leaves the hose with a velocity v। ये मान लीजिए छोटा सा मैंने क्रॉस सेक्शन लिया है, इसमें जो मास है dm और ये लेंथ कवर कर रहा है इस डायरेक्शन में v से, तो दो बातें हो गई, per unit mass dm upon dl, dm upon dl ये दे रखा है मेरे को small m, mass per unit length of water, और एक ये जो यहाँ पर इस डायरेक्शन में L चेंज हो रहा है जिस रेट से, तो उसको dl अपॉन dt को मैं लिख सकता हूँ v। ये मैंने दो चीज़ बना ली क्योंकि मेरे पास <clears throat> स्मॉल एम और v के फॉर्म में जवाब है। जैसे इस क्रॉस सेक्शन पे गया तो हल्का सा मैंने यहाँ पर क्रॉस सेक्शन के अंदर जो भी यहाँ पर वाटर है उसके लिए बोला ये मास छोटा सा dm, लेंथ मानी इसकी क्या, जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी dl, तो मास पर यूनिट लेंथ हो गया dm upon dl m, और इस डायरेक्शन में ये डिस्टेंस जिस रेट से चेंज हो रही है dl अपॉन dt क्या हो जाएगी, वेलोसिटी। अब आ जाइए, पूछा क्या है, what is the rate at which kinetic energy is imparted to water. Kinetic energy होती है हाफ एम वी स्क्वायर। अब स्टार्ट कर दीजिए रेट ऑफ, तो रेट के हिसाब से d K upon D T, वन बाई टू बाहर आ गया, वी स्क्वायर यहाँ पे कांस्टेंट है, अंदर हो गया D M upon D T. Pen चलने दीजिए, one by two V square D M upon D T को मैं इन दोनों को यूज करना चाहता हूं, तो ये लिखा मैंने D M upon D L, गुना तो नहीं किया, डी एल से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया और डी एल को ले गया डी एम के नीचे, और एक बन गया D L upon D T. अब वापस क्रॉस कर दो, कैंसिल डी एल डी एल, तो वापस आ जाएगा D M upon D T. लेकिन ये क्या बन गया, D M upon D L small M, और ये क्या बन गया स्मॉल we, तो ये हो गया one by two V square M into V, यानी कि one by two M V cube. इस रेट से kinetic energy इम्पार्ट की जा रही है। अगर मैं इसको पूरे ढंग से बोलूँ तो डी के ही लिख दिया मैंने। What is the rate which kinetic energy imparted to water? One by two M V cube. Good question. ये फ्रेमिंग इंपॉर्टेंट है और यही बस कैलकुलस की खासियत होती है। जिस डायरेक्शन में कोई चीज जिस रेट से चेंज हो रही है, वो यहाँ पे लेंथ चेंज हो रही है तो वो स्पीड बन गई। और जो यहाँ पे यूनिट लेंथ का मास है, क्योंकि हमने इसकी लेंथ छोटी सी मानी है, जो मास है डी एम, तो यूनिट लेंथ का mass, mass per unit length D M upon L, D M upon D L. अभी आपका आ गया दूसरा section, centre of mass and collision. हल्का सा रिकॉल कर लीजिए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब भी ऐसे क्वेश्चन में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स एब्सेंट होता है तो बस वहां से बोलोगे ए सी एम क्या zero, A C M zero, V C M क्या हो गया कांस्टेंट। अब यहां रुक जाओ वी सी एम कांस्टेंट में, अगर शुरू में सिस्टम रेस्ट था तो centre of mass क्या था रेस्ट, यानी वी सी एम शुरू में जीरो तो बाद में भी क्या होगा जीरो, क्योंकि कोई भी अनबैलेंस एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। तो ये यहां से आपने बोला, बहुत छोटी सी बात लिखी, लेकिन इससे बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। ये थॉट आपका आना चाहिए। सिस्टम में देखिए कोई भी बाहर से अनबैलेंस फोर्स नहीं है, एक्सटर्नल फोर्स एब्सेंट है, तो आप बोलोगे A C M zero, A C M zero यानी वेलोसिटी कांस्टेंट, उसके साथ वेलोसिटी को देखो शुरू में अगर रेस्ट है तो बाद में भी क्या रेस्ट रहेगा। और ऐसे इंटरनल रिएक्शन जहां भी होती है म्यूचुअल इंटरेक्शन के हिसाब से, वहां पे अगर शुरू में सिस्टम का centre of mass जिस पोजीशन पर है अगर वो रेस्ट है, इसका तो वहीं पर उसकी पोजीशन बनी रहेगी। देखते हैं इसको अपन कैसे यूज करते हैं। अभी आपको ध्यान आएंगे इसके हम क्वेश्चन कैसे कर सकते हैं। आप चलो न्यूटन मैकेनिक्स में कोई पुली ब्लॉक सिस्टम है, आपको मालूम पड़ जाएगा कि एक्सेलरेशन न्यूमेरिकल सिस्टम का क्या वो निकाल लिया, लेकिन एक नीचे जा रहा है एक ऊपर जा रहा है, तो ऐसे vector A one A two बराबर नहीं होंगे, तो प्रॉपर साइन देना होगा। फिर आपसे पूछ लेंगे बताओ सिस्टम का centre of mass का एक्सेलरेशन क्या होगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके लिए वेलोसिटी का, या ऐसे क्वेश्चन आपका कभी पोजीशन वेक्टर डिस्प्लेसमेंट का हो सकता है।
जरा देखें इसके बाद दूसरा सेक्शन collision, ये दिख रहा है हेड ऑन collision. नॉर्मली आपको मालूम है सबसे इंपॉर्टेंट कोई सा भी collision, कोई सा भी इंटरेक्शन सदाबार हमेशा लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन, हमेशा फाइनल को लेफ्ट रखना, इनिशियल को राइट रखना, ताकि अननोन आपका हमेशा लेफ्ट पर तैयार हो। और ये न्यूटन हर जगह टांग अड़ाता है न्यूटन, तो Newton law of collision, velocity of approach और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन का रिलेशन क्या है, ठीक है। आपके जनरली NEET लेवल पर ई वाले क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, लेकिन आपके अधिकतर जो भी क्वेश्चन आए वो अधिकतर स्टैंडर्ड चल रहे हैं। देखते हैं क्या, पहले हल्की सी बात समझे, टू डी collision रिकॉल कर लीजिए, रिजॉल्व करना आना चाहिए। डायरेक्शन इनिशियल क्या है, एक को आई मान लो, एक को जे मान लो, डायरेक्शन एक पॉजिटिव आई कौन सी, पॉजिटिव जे कौन सी, और फिर क्वेश्चन कर सकते हो। कभी आपको बोला जाए कि ये शुरू में रेस्ट था, ये मूव करके हुआ, उसके बाद परपेंडिकुलर के हिसाब से एक चलने लगा, तो दूसरा कैसे जाएगा, तो आपको मालूम है शुरू में केवल आई में मोमेंटम है, तो जे में कोई मोमेंटम नहीं होना चाहिए, शुरू में नहीं था, तो अगला ऐसा चलेगा कि उसका एक जे कंपोनेंट तो दूसरे के जे कंपोनेंट को खत्म करेगा और एक एक्स कंपोनेंट शुरू के एक्स मोमेंटम को बैलेंस करेगा। तो आपकी वो डायरेक्शन जो आपस इंडिपेंडेंट है, आप आराम से एक बार आई में लिख दो मोमेंटम कंजर्वेशन, एक बार जे में लिख दो, यहाँ पे आई का मतलब एक्स में लिख दो और एक बार वाई में लिख दो। तो ऐसे क्वेश्चन आपके दो दो लाइन के खत्म हो जाते हैं। एक आपको एक्स मोमेंटम लिखना है, एक वाई मोमेंटम लिखना है और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। पर जहां भी collision इलास्टिक होगा, भले वो हेड ऑन collision हो या टू डी collision हो, वहां पे आपको हमेशा मालूम है kinetic energy क्या रहती है, कंजर्व रहती, तो वहां उसकी बात करें तो आप कर सकते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है पहले मोमेंटम कंजर्वेशन को ढंग से लिखना, जिस डायरेक्शन में है उसमें उसको ढंग से रिजॉल्व करके final is equal to initial करना। और रेडियो ऑफ आर है, अनादि डिस्क, ठीक है, सर्कुलर होल रेडियस, आपका बड़ा स्टैंडर्ड क्वेश्चन याद ही आ गया होगा आंसर, लेकिन बस कोई खटाक से बोलना है। जो भी होल यहाँ से कट हुआ उसकी रेडियस आर बाई टू है। हम जानते हैं डिस्क के लिए m is equal to pi r square into thickness into density, thickness density constant यानी कि m is proportional to r square. तो जो मास गया वो कितना गया, एम बाई फोर चला गया। तो अगर इसको मैं हल्का सा डायग्राम बना के करूं तो और चीज़ आपको लगेगी आसान। ये मास एम बाई फोर गया तो रिमेनिंग रह गया थ्री एम बाई फोर, ठीक है। Tangent to the rim of the disc बन गया, डायग्राम को मालूम था। तो रिमेनिंग डिस्क ये है। पहला काम खत्म हो गया, मास हो गए। Find the distance of centre of mass from the centre original disc. ये सेंटर ओरिजिनल डिस्क है, अब जो centre of mass का यहाँ होगा इसको निकालना है। इसको मान लेते हैं वन बॉडी, इसको मान लेते हैं टू बॉडी। तो खटाक से बोलिए M one X one is equal to M two X two.
What is M one? Three M by four. X one निकालना है। What is M two? M by four into ये क्या होता है? आर बाई टू। खत्म, एम से एम कैंसिल हो गया, फोर से फोर गया, तीन नीचे आया, दो से मल्टीप्लाई होकर आर बाई सिक्स बन गया। Standard question. System release, okay, then acceleration of the centre of mass of system. आपको मालूम है पहला अपना स्टेप ये हो गया जो अपन मैकेनिक्स से करते हैं, हैवी नीचे जा रहा है, ए से ऊपर हल्का वाला। खटाक से बोली सिस्टम का ए कितना हुआ? Three M G minus M G, two M G upon M plus three M, four M, यानी कि ए बराबर जी बाई टू। ये जी बाई टू से नीचे और ये जी बाई टू से ऊपर। ये तो आपका हो गया मैकेनिक्स क्वेश्चन। अब हो गया centre of mass का मतलब, तो आप खटाक से बोलोगे ए सी एम वेक्टर के हिसाब से एम वन ए वन, ये अपन अभी लिख रहे हैं केवल, वहाँ एग्जाम में नहीं लिखना है, क्योंकि आपको मालूम है कि इसमें एक वेक्टर अगर ए वन वेक्टर है वो अगर पॉजिटिव माना जाए तो दूसरा वेक्टर ए टू नेगेटिव माना जाएगा। मैंने इस डायरेक्शन को भी पॉजिटिव मान लेता हूँ क्योंकि मुझे केवल वैल्यू पूछी, डायरेक्शन नहीं बात करी। तो मेरे पास ये है three M into G by two minus M into G by two. मैंने डाउनवर्ड को पॉजिटिव माना है, ध्यान रखना, तो अपवर्ड मेरा नेगेटिव है, इसलिए इसको नेगेटिव कर दिया। Three M plus M four M, डेढ़ में से आधा गया यानी कि एक, M G upon four M यानी कि G by four. No doubt अगर इसकी डायरेक्शन बोलूँ तो पॉजिटिव इसका मतलब डाउनवर्ड होगा। शुरू में जो कहा था उससे एक क्वेश्चन आ गया। A shell is fired from a cannon with velocity and angle with the horizontal direction. जैसा बोला चले गए प्रोजेक्टाइल के अंदर, ये एंगल दे दिया थीटा, ये कोई v, some speed, explode two pieces of equal masses highest point पर। हाईएस्ट पॉइंट पर अपने को मालूम है बस एक्सप्लोजन हुआ, इंटरनल कोई प्रोसेस, इसका तो मोमेंटम रहेगा कंजर्व। तो मैं इतना बोलूँगा इस सब में यहाँ पर इसके लिए जो भी मास था उससे ये v cos theta, लेकिन इसके दो पार्ट हो गए, एक रिट्रेस कर रहा है इसका मतलब उसकी तो स्पीड वही हो गई, ये v by two mass m by two, और इसको मान लीजिए m by two into v dash. तो आपसे पूछा ये वाले की वेलोसिटी v डैश क्या होगी, खटाक से कर लेंगे आप, फाइनल को लिखेंगे तो m by two v dash minus m by two v cos theta, जो भी इसकी यहाँ मेरे is equal to शुरू का M V cos theta. M by two V dash is equal to three by two, उधर जाके one plus half half three by two, two से टू कैंसिल, एम से एम कैंसिल, वी डैश बराबर थ्री वी कॉस थीटा। आपका बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये, अगर वापस आएगा तो इसी फॉर्म में ऐसे कोई चेंज नहीं करेंगे। हाँ, कभी हो सकता है एंगल को या थीटा को वर्टिकल से कर दें तो वो फिर वी कॉस की जगह साइन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। <clears throat> हम इसको आई जे फॉर्म में भी कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे उसमें कर सकते हो, इसको माइनस ए कर, कर भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। One K G stationary bomb is exploded in three parts having mass, तो अगर ये एम है, ये एम है, तो ये थ्री एम है, ठीक है। Parts having same mass move perpendicular, ठीक है। एक्सप्लोजन हुआ, दो मास चलेगा आपस में परपेंडिकुलर, ये एम और ये एम, इसकी स्पीड भी वी, इसकी भी वी। तीसरा मोमेंटम कंजर्वेशन के लिए सिस्टम का इनिशियल मोमेंटम क्या, रेस्ट मतलब जीरो, तो फाइनली भी क्या होगा जीरो, तो इनका जो रिजल्टेंट होगा उसको काउंटर बैलेंस करेगा रिमेनिंग, रिमेनिंग क्या होगा थ्री एम, यहाँ दिखाता हूँ थ्री एम, इसको मान लो वी डैश, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा रूट टू एम वी, तो खटाक से बोलोगे three M into V dash is equal to root two M V. हमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए करना है इसलिए हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे इसमें। वी डैश बराबर root two upon three V, सही है। वी क्या दे रखा है शुरू में, वी दे रखा है आपके पास थर्टी, तो ये हमारा हो गया टेन रूट टू। अगर यहाँ पूछ रहा है energy कितनी प्रोड्यूस हुई, half M V square, half M V square और इसकी ये बाद में वी डैश रख देंगे, तो मान लो अपन इसको यहाँ कर ही लेते हैं। Energy प्रोड्यूस एक्सप्लोजन में कितनी हुई, तो टू टाइम्स तो हो गया हाफ एम वी स्क्वायर जो आपस में राइट एंगल है, plus half three M into V dash का स्क्वायर, तो स्क्वायर करूंगा तो two by nine V square, two से टू गया, थ्री से ये गया थ्री, एक तो बन गया एम वी स्क्वायर और एक बन गया M V square by three, ये इस एक्सप्लोजन के अंदर kinetic energy प्रोड्यूस हो गई, यानी कि four by three M V square. एक क्वेश्चन अपन और जोड़ दिया कि energy कितनी प्रोड्यूस हुई, जो एक्सप्लोजन से energy क्या हुई, तीनों की काइनेटिक सम कर दीजिए, दोनों का तो half M V square into two, और इसके लिए वी डैश निकल ही गया था, तो प्रॉपर रूप से अपन कर सकते हैं four by three M V square. Make it important question. ऐसे क्वेश्चन आजकल फैशन में चल रहे हैं, कभी भी आ सकते हैं। तो मैंने कहा था कि एक क्वेश्चन आपका इधर आने वाला है, तो मैं इसको मार्क कर रहा हूँ। इसमें हो सकता है कि आपसे बात स्पीड की करें, जहाँ डायरेक्शन की बात भी होगी तो वेलोसिटी की करें, या फिर energy पूछे एक्सप्लोजन के हिसाब से कितनी प्रोड्यूस हुई, तो वो भी कर सकते हैं। रेशो कुछ भी दे सकते हैं, न्यूमेरिकल डेटा के फॉर्म में कुछ लिख रहे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन रेशो कुछ भी दे सकते हैं, उसके हिसाब से करें, और आप उसके बाद कोई भी क्वेश्चन को <clears throat> दोनों फॉर्म में कर सकते हो, स्पीड के लिए भी और energy के लिए भी। ये क्वेश्चन आपके NEET में आया हुआ, लेकिन वही हो गया, देखो फाइव एम हो रहा है, three fragments, two fragments of mass M, इसका मतलब एम एम और ये वापस रिमेनिंग थ्री एम हो गया, ये वही क्वेश्चन हो गया जो अभी अपन ने करा है। और अभी भी बोला म्यूचुअली डायरेक्शन क्या है, परपेंडिकुलर विद स्पीड यानी रिलीज, इसका तो अभी जो आपने निकाला था आंसर वही हो जाएगा। दोनों क्वेश्चन साथ हो गए, दोनों क्वेश्चन के हिसाब से कोई भी इनमें से एक पार्ट, या तो वो वाला पार्ट ऐसा या ऐसा, एक क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। Two spherical bodies of mass m, 5m, radii r 2r released for in free space the initial separation between the center equal to this one. ठीक है, ये जब भी ऐसे क्वेश्चन होते हैं, इसमें इंटरनल जो भी यहाँ पे म्यूचुअल इंटरेक्शन लग रहा है उसके कारण, यानी कि सिस्टम के लिए बाहर से पूरे सिस्टम मतलब दोनों को मिला दें, अनबैलेंस फोर्स कितना है, जीरो। अगर शुरू में सिस्टम रेस्ट है, अगर शुरू में वी सी एम जीरो है तो बाद में वी सी एम क्या रहेगा, जीरो, यानी कि एक तरह से वेलोसिटी centre of mass के हिसाब से अगर जीरो यानी centre of mass वहीं रेस्ट रहेगा। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये m ये फाइव एम, केवल पढ़ना है क्वेश्चन को। डिस्टेंस शुरू में कितनी है, ट्वेल्व आर, एक की रेडियस है आर, एक की टू आर. सीधी सी बात, जब ये collision करेंगे कौन कितना चला मालूम, लेकिन ये दिख रहा है कि अब इनके बीच का सेपरेशन क्या रह जाएगा, R two R three R रह जाएगा। तो दोनों मिलके कितना चले, twelve R minus three R, दोनों मिलके चले नाइन आर. वापस समझना, शुरू में सेपरेशन कितना था, ट्वेल्व आर, जब collision हो रहा है तो ये इनके सेंटर के बीच की डिस्टेंस क्या रह गई, एक की रेडियस आर, एक की टू आर, तो थ्री आर. इसका मतलब सिस्टम के साथ दोनों मिलकर कितना चले, twelve R minus three R nine R. अब इतना सा बताना है क्या पूछ रहा है, जो अपन ने बोला हुआ इंटरेक्शन के हिसाब से मोमेंटम कंजर्वेशन, सीएम शुरू में रेस्ट है तो बाद में भी क्या रहेगा rest. Distance covered by smaller body, यानी कि स्मॉलर बॉडी इसके द्वारा कितना चला गया, तो आराम से कह सकते हो अगर ये चलता है एक्स ये चलता है x, तो ये चलेगा क्या, नाइन आर माइनस एक्स। कर दीजिए centre of mass के हिसाब से position, M x is equal to nine R minus x into five M. Solve कर लीजिए, मैं इतना सा कर देता हूँ आपके लिए। X is equal to five into nine R minus x, five x जाएगा six x, forty five r, x is equal to forty five by six r, सात छिंग बयालीस, सेवन पॉइंट समथिंग। जो पूछा उसका निकालना है, पूछा है distance covered by smaller body before collision. तो ये जितने भी ऐसे क्वेश्चन होते हैं इसमें इतना सा देखना है, शुरू में सी एम रेस्ट है तो बाद में भी क्या आएगा, रेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पे म्यूचुअल इंटरेक्शन चल रही है। जो फोर्स कौन सा है, force of gravitation. A person of mass M is standing on one end of plank. आपने ऐसे बहुत क्वेश्चन किए होंगे। प्लांक पे मास है आदमी का एम, प्लांक का मास है कैपिटल एम, लेंथ है उसकी L, and floating in water the person move from one end to another end. Person चल रहा है एक एंड से दूसरी एंड, लेकिन प्लांक खिसक रहा है पीछे की ओर। इसका मतलब अगर पर्सन चल रहा था एल लेकिन प्लांक खिसक गया एक्स पीछे, तो प्लांक खिसक गया, उसका मास एम है, और पर्सन वास्तव में चल कितना पाया ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, एल माइनस एक्स। तो स्मॉल एम पर्सन चल पाया, एल माइनस एक्स, ये चला इतना, तो मैं सीधे बोलूंगा मोमेंटम कंजर्वेशन बोलो या centre of mass अभी भी क्या रहेगा, रेस्ट रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को बस एक लाइन में खत्म करना चाहिए। सीधे आप बोलोगे एम इंटू, और फिर ऑप्शन से देख सकते हो एम इंटू एक्स, इसका उधर चला जाएगा तो ये हो गया M L is equal to x आ गया एम प्लस स्मॉल एम। आपसे पूछा है कि प्लांक कितना चला, हमने प्लांक को कितना माना था, एक्स माना था, तो ये हो गया हमारा x is equal to small m into L. पर ध्यान रखना छोटा एम बड़ा एम कौन है, उसके हिसाब से ऑप्शन आंसर के हिसाब टिक करना। <clears throat> ऊपर तो आएगा नहीं, अब ये दोनों में से एम एल, ये ये गलत, ये आंसर। एक एक लाइन के क्वेश्चन होते हैं, इन क्वेश्चन को कुछ भी फॉर्म में दिया जाए, आपको इस क्वेश्चन के अंदर बस ये देखना है एक बॉडी कितना चल रही, दूसरी हल्के से रिकॉइल हुई तो वास्तव में कितना चल पाई। पर्सन एक एंड से दूसरे एंड गया, चल रहा था एल, प्लांक खिसक गया एक्स, तो एल माइनस एक्स वास्तव में ग्राउंड के रिस्पेक्ट में चला। और फिर आपने आराम से लिख दिया M one x one equal to M two L two, M one x one M two x two. Two person of masses, okay, respectively are at the opposite end of the boat, length of boat, no, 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 no. ठीक। Boat in still water, center of mass, again still water में शुरू में centre of mass रेस्ट पे था, सीधी सी बात है। इंटरनल फोर्सेस है तो अभी भी क्या रहेगा, रेस्ट पे रहेगा।
कोई इसमें शिफ्ट नहीं होगा। वैसे भी आपसे कह दूं, जब भी centre of mass के क्वेश्चन होते हैं बच्चों ध्यान रखना, इन क्वेश्चन में हमेशा अगर ऑप्शन में आपका आंसर जीरो है और मालूम है कि भाई centre of mass के हिसाब से कोई इंटरनल यहाँ पर बस रिएक्शन तो हो रही है, म्यूचुअल इंटरेक्शन तो हो रहा है, बाहर से कोई फोर्स नहीं है, तो centre of mass हमेशा वहीं रहेगा। इसका मतलब उसका शिफ्ट क्या होगा, जीरो, और आंसर में कहीं जीरो तो उस पर आराम से आप टिक कर दो बिना किसी घबराहट छटपटाहट, केवल मुस्कुराहट के साथ टिक कर दीजिए। क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, वो पॉजिटिव होगा। Two sphere A and B of masses M one M two, ठीक है, शुरू में ए रेस्ट है and B is moving with velocity, ठीक है, ए रेस्ट है और बी वी से आ रहा है, ठीक है, एम वन एम टू, इस डायरेक्शन को अपन एक्स मान लेते हैं, ये मान लेते हैं Y. After collision B has a velocity v by two in direction perpendicular to, भाई आपके लिए इस सब में बी अब चल रहा है परपेंडिकुलर, हो सकता है ऊपर चले या फिर नीचे चले, तो दो संभावना है। इस डायरेक्शन के चल रहा है परपेंडिकुलर, कौन, बी, वी बाई टू से चल रहा है, तो नो डाउट ए ऐसा चलेगा कि उसका एक कंपोनेंट तो इनिशियल इस मोमेंटम को जो एक्स डायरेक्शन में बैलेंस करेगा और दूसरा कंपोनेंट जो यहां पर we to से मिल रहा है उसे कैंसिल करेगा। तो मैं इतना सा कह सकता हूं, डायरेक्शन दिखाने के लिए शो कर रहा हूं। ये मान लीजिए सपोज इस समय ए के लिए ये कोई डायरेक्शन आ गई थीटा, ये चल रहा है वी डैश से, इसका मास एम टू, इसका मास एम वन, ये कंपोनेंट आफ्टर collision बैलेंस करेगा इनिशियल मोमेंटम एक्स डायरेक्शन के एम टू वी को, और दूसरा कंपोनेंट कैंसिल करेगा इसको। तो यहाँ लिख सकता हूँ मैं M V M one V dash cos theta और यहाँ लिख सकता हूँ M one V dash sine theta. M one V dash sine theta balance करेगा इस डायरेक्शन में एम टू के इस मोमेंटम को, और ये वाला momentum M one V dash cos theta balance करेगा एम टू वी को। तो अगर मैं डायरेक्शन पहले एक्स में मोमेंटम लिखूं तो पी एक्स के हिसाब से M one V dash cos theta बराबर होना चाहिए एम टू वी। अभी मैंने एक ऑप्शन लिया है कि अगर ऊपर जा रहा है परपेंडिकुलर, दूसरा वाला भी होगा, इसका तो आंसर दो होने चाहिए, तो मेरे को लग रहा है वन इंटू दोनों होने चाहिए, फिर भी देखते हैं। और इधर ये वाला बैलेंस कर रहा है, काउंटर बैलेंस कर रहा है कैंसिल करने के लिए, M one V dash sine theta balance M two V by two.
ठीक है, डिवाइड कर दीजिए उल्टा, sine theta upon cos theta लेके करना, तो ये V dash cancel, M one cancel, divide कर रहा हूँ मैं, उल्टा कर रहा हूँ, ये यहाँ पे ये कैंसिल, तो मेरा sine theta upon cos theta मेरा वन बाई टू, यानी कि tan theta is equal to one by two. अब अगर ये डायरेक्शन आपके लिए यहाँ पर नेगेटिव है सपोज, तो नेगेटिव के हिसाब से हो सकता है ये एंगल आपके लिए क्लॉकवाइज नेगेटिव आ रहा हो और एक आपके लिए ऊपर जाए तो पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब दोनों आंसर हो सकते हैं, एक बार वन बाई टू प्लस में और एक बार माइनस में, इसलिए दोनों ऑप्शन होने चाहिए। अभी मैंने एक को लिया है कि अगर ये ऊपर जा रहा है परपेंडिकुलर तो इसका डायरेक्शन के हिसाब से क्या होगा, ये इसका काउंटर बैलेंस करेगा, और अगर ये नीचे आ रहा है तो ऊपर दिखा देंगे, इसका मतलब दोनों ऑप्शन होने चाहिए, दूसरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। रिजॉल्व करना आपको आता है, ढंग से लिखें आराम से, कोई जल्दबाजी ना करें। <clears throat> क्वेश्चन आपके लिए थियोरेटिकल के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, दो पॉसिबिलिटी है। चलिए काफ़ी प्रैक्टिस हो गई और देखते हैं कुछ है क्या। तो ये हमारा था एक छोटा सा <clears throat> chapter work power energy, centre of mass और collision, जिससे दो क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं <clears throat> और आप आराम से उनको आप कर सकते हैं। तो अच्छा, आज का गुरु मंत्र, और आज का गुरु मंत्र तो हमारी सांसों के साथ जो लाइफ चल रही है उस पर है। कहते हैं जब तक पल्स चल रही है, while there is life there is hope. तो इंसान को जब तक पल्स चल रही कभी उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। और हमारी पहचान मुस्कुराना है, स्माइल तो हमारी गजब की ताकत है, इसलिए कुछ भी हो जाए कभी दो चीज़ मत छोड़ना, एक मुस्कुराना और दूसरा उम्मीद। हमेशा आपका नज़रिया पॉजिटिव रहेगा। Keep smiling, all the best. हाँ भाई प्यारे बच्चों, फोर्थ कमिंग डॉक्टर्स, पाँच मई NEET का एग्ज़ाम, आपका शो दो से पाँच बीस निकल के आपके अंदर इच्छा होगी, खटाखट स्कोर मालूम पड़ जाए, कट ऑफ मालूम पड़ जाए, सॉल्यूशन मालूम पड़ जाए, स्कोर मालूम पड़ जाए, उसके बाद कौन सा मेडिकल कॉलेज, जो लगातार सीक्वेंस होती है, तो पाँच मई के शाम से वो बात आपके साथ चालू होने वाली है। तो पाँच मई को मैं लाइव आपके साथ शाम को साढ़े छः बजे ALLEN NEET चैनल पर सीधे पेपर को लाइव सॉल्व करूंगा। उसी सीक्वेंस में आगे आपके केमिस्ट्री और बायो के सॉल्यूशन भी हो जाएंगे। उसी रात को आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपका स्कोर क्या है और आपके हाथ खाली मुट्ठी नहीं बंद मुट्ठी है, जिसमें आपकी अपनी वो चाहत हकीकत में आ चुकी है। ठीक है, तो आप भी इंतज़ार करिए, मैं भी बहुत बेताबी से इंतज़ार कर रहा हूँ। भूलना नहीं, पाँच मई शाम को साढ़े छः बजे। ये केवल संभव ALLEN पर है, क्योंकि ALLEN है तो हर चीज़ मुमकिन है। Keep smiling.